पूरे देश में आजादी का अमरित महोस्व मनाया जा रहा है सुतंदरता के 75 वी वर्सगाट के आउसर पर बिगत 13 आगश्ट से 17 आगश्ट तक घर-घर तिरंगा अभियान चला कर प्रसासन देश प्रेम की अलख जगाने का प्रयास कर रहा है वहीं एक ऐसी ग्राम पंचायत भी है जहां धजा रोहन भी नहीं किया गया इस दोरान अस्थानी लोगों ने आरोप लगाया कि भष्टाचार में लिप्त सर्पन सच्यू पंचायत को सिर्फ पैसा निकालने के लिए पंचायत भवन मानते हैं सभी अपने अपने कारियों में बेस्त रहते हैं सिर्फ सासन की योजनाओं का पैसा निकालने के लिए पंचायद भवन बना है धजारोहन स्कूल में किया जाता है वह भी सासन के डर से उक्तग्राम पंचायद की सरपंच संध्या सिंग हजजब की सचीव दिलीव सुकला और रोजगार सहायक अंकीता सुकला है जिनके द्वारा धजारोहन नहीं किया गया है स्थानी लोगों ने प्रसासन से इनके खिलाब कड़ी कारवाही की मांग की है आई आपको सुनाते हैं स्थानी लोगों ने क्या आरोप लगाए है हमारे यहां के माननी सरपंच साहब, सचीव साहब यह लोग इस्कूल में धोज़ा रोहन करने जाते हैं अपने पंचायद भवन को पंचायद विहीन बना के रखे हुए है और पंचायद भवन के ग्राउंड की हालत देख लीजिए और यहां की जनता की हालत देख लीजिए क्या सचू यह सन है यहां सिर्फ भरस्टा चार भेट चड़ा है उसी का नतीज़ा की देश का धोज़ा रोहन भी नहीं हुआ है इतना बड़ा आपमान मैंने पढ़ली बार देखा हूं कि जिस पंचायद में पंचायद भवन के अंदर धोजा रोहन का सम्मान ना किया गया हूँ क्याब के पंचायद में अभी दोजा रोहन नहीं हुआ लापता है इसके बारे में क्या करेंगे आप लापता नहीं है अभी इसकूल में बारा बज रहें आपके यह दोजा रोहन नहीं हुआ अभी तक उसके बारे में क्या करना चाहते हैं पंचायद भवन का यहां के सर्पांट हो जाए जन्ता हुए पंचायद के पंचायद मंते नहीं आई पंचायद पाइस पानी अईसे भराज इसे तालाब हो तो काम डंडम अपने अपने भिड़े हैं अमोदी के डरन के मारे जन्डपारा में स्कूल माग है तो खाली इनके लिए स्कूल बस की प्राथ मिक्ता दी जाती है सर्पांट हो रहा हुए स्कूल आगे सब्सक्ता सरकार के डिरन के मां से उस्कायद कुछ नहीं करें हम अपन काम डेकरते हो जन्ता दतनी पोर्श के जिचाद एठी हर्वे और विकास नहीं करेंगा आमकुष करेंगे प्राथ मिक्ता सरकार के लिए और विकास नहीं करेंगा के जिए एक रहा हुए स्कूल आमकुष।